बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ, जहां shambhu border पर तनाव के हालात बने हुए हैं। पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े हैं, भारी मशीनों के साथ प्रदर्शनकारी आए हुए हैं। Delhi कूच पर प्रदर्शनकारी अड़े हुए हैं। ये बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां Delhi कूच करने के लिए किसान संगठनों ने हरियाणा के बॉर्डर पर डेरा डाल रखा है, जबकि हरियाणा पुलिस ने किसानों की प्रदेश में एंट्री न देने के इंतजाम करते हुए बॉर्डरों पर बैरिकेडिंग कर दी गई है। अब गृह मंत्रालय ने shambhu border के हालात पर चिंता जताई और पंजाब पुलिस को उपद्रवियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश भी दे दिए हैं। ये बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं और ये तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि सभी बॉर्डर्स पर सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है और ड्रोन के जरिए नजर भी रखी जा रही है। दरअसल किसानों ने Delhi कूच का ऐलान किया, उसके बाद ही पूरे सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम कर लिए गए। ड्रोन के जरिए उपद्रवियों पर नजर भी रखी जा रही है ताकि जो आंदोलन है वो ज्यादा उग्र ना हो। उपद्रवियों को लेकर इस ड्रोन की व्यवस्था की गई है ताकि इस ड्रोन के जरिए उपद्रवियों पर नजर रखी जा सके। यानी आज जो किसान है वो Delhi कूच की तैयारी कर रही हैं, Delhi की ओर बढ़ रही हैं और ये कंटीले तार लगाए गए हैं, बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई है, बॉर्डर पर जवान जो है वो तैनात किए गए हैं और ड्रोन के जरिए उपद्रवियों पर नजर भी रखी जा रही है। तो ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, जहां बॉर्डर पर सुरक्षा बल तैनात कर दी गई है, चप्पे चप्पे की निगरानी रखी जा रही है, जगह जगह पर पुलिस बल की भी तैनाती की गई है। और ये दूसरी तस्वीर जहां ड्रोन के जरिए उपद्रवियों पर नजर भी रखी जा रही है, कंटीले तार से बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई है, सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखा गया है। और जिस तरीके से किसान आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं, Delhi कूच की तैयारी कर रहे हैं, इस वजह से भारी जाम भी लगता हुआ नजर आ रहा है। ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार हम दिखा रहे थे, जहां आप देख सकते हैं कि उड़ान ड्रोन की नजर आ रही है, उपद्रवियों पर नजर रखी जा रही है इस ड्रोन के जरिए। और Delhi कूच की तैयारी में जिस तरीके से किसान नजर आ रही हैं, भारी मशीनें, बवाल का प्लान बना रखा है, प्रदर्शन की आड़ में हिंसा का मकसद, ये तमाम सवाल खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। किसान है या आंदोलनजीवी, क्योंकि जिस तरीके से किसानों ने क्रेन मंगवाई, जेसीबी मंगवाई, उससे तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं कि हिंसा कर रहे हैं या फिर आंदोलन कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, सरकार और जो किसान हैं उनके बीच चार दौर की बातचीत हुई, तीन दौर की बातचीत बेनतीजा रही, चौथे दौर की बातचीत में कहा जा रहा था कि सकारात्मक रही, प्रस्ताव रखा किसान के सामने सरकार ने, लेकिन किसानों ने उस प्रस्ताव को विचार विमर्श करके ठुकरा दिया, जिसके बाद Delhi कूच का ऐलान किया गया। उसके बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से शासन प्रशासन की तरफ से सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए गए हैं। ड्रोन लगातार उड़ाया जा रहा है ताकि उपद्रवियों पर नजर रखी जा सके और जो बॉर्डर्स है वहां पर जवानों की तैनाती कर दी गई है सुरक्षा को देखते हुए। तो ये तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं और ये किसानों की तस्वीर जहां भारी संख्या में किसान इकट्ठा हुए हैं।
है उन सारे विषयों पर, चाहे वो msp का हो,
थोड़ा सा हट जाओ ना आप।
चाहे क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन का हो, चाहे पराली का हो, चाहे एफआईआर का हो, ऐसे जितने भी
है रिपोर्ट लेके कट कर देगा।
विषय हैं सब पर हम चर्चा करने के लिए तैयार हैं।
कितना नीचे करो?
सभी विषयों पर, सभी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि चर्चा के माध्यम से ही हम किसी समाधान तक पहुंच सकते हैं।
ये आपके सामने है। है ना? मुझे मत दिखाओ, उसी से काम कर रहा हूँ मैं।
चर्चा हो, इसके लिए मैंने आमंत्रित किया है और निवेदन किया है कि शांति बनाए रखे, संयमित ढंग से हम इसका हल निकालें और सबके लिए बेहतर कैसे हो ये हम सुनिश्चित करें।
क्या बोल।
सर आप सभी विषय।
और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अली शरर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अली, Delhi कूच की तैयारी में किसान, अभी क्या स्थिति देख पा रहे हैं आप, क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, बिल्कुल आपको बता दें, इस वक्त shambhu border पे जो स्थिति है वो तनावपूर्ण बनने जा रही है। वो इसलिए क्योंकि किसान एक बड़ी तादाद में Delhi की तरफ कूच आहिस्ता आहिस्ता कर रहे हैं। हालांकि रबड़ बुलेट के गोले भी छोड़े गए हैं, उससे बेहद नाराज हैं कहीं ना कहीं किसान नेता और किसान जो Delhi की तरफ कूच करना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले सबसे बड़ा अपडेट यह है अपने दर्शकों को दे दें कि आज शाम पाँच बजे एक बार फिर पांचवें दौर की बैठक होगी। कृषि मंत्री, कानून मंत्री के साथ बैठक की जाएगी, क्योंकि चार बार पहले जो बैठक हुई थी उसमें कोई निस्तारण नहीं निकला था।
जी।
लेकिन एक बार फिर अब कृषि मंत्री की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अब पांचवें दौर की बैठक चंडीगढ़ में की जाएगी। हालांकि अभी तक इस बात की जानकारी किसान नेताओं को नहीं है, उनका ये कहना मीडियम के, मीडिया के माध्यम से ही अभी जानकारी मिली है, लेकिन वार्ता की जाएगी। यदि हमारी मांगें पूरी होती हैं तो हम वापस लौट जाएंगे, यदि नहीं होती हैं तो वापस हम Delhi ही जाएंगे।
जी।
लेकिन बड़ी बात यह है कि बड़ी तादाद में किसान नेता इस बार मशीनें लेकर आए हैं, बुलडोजर साथ लेकर आए हैं, तो कहीं ना कहीं ये स्थिति बनती है तो कहीं ना कहीं टकराव निश्चित तौर पर होगा। मैं कहूँगा अपने सहयोगी योगेंद्र से वो तस्वीरों में दिखाएं, आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ बड़ी तादाद में लाइन लगी हुई, आगे बड़ी तादाद में एक बड़ा जन सैलाब है किसानों का, और, और उससे पीछे सब Delhi पुलिस के जवान, सीआरपीएफ के जवान तैनात किए गए हैं।
हम्म।
सरकार पूरी तरह से कोशिश यही कर रही है कि किसी भी तरह से किसान नेताओं से बात बन जाए और ये आंदोलन समाप्त हो जाए। इसी के चलते लगातार कोशिश जारी है। लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि इस पूरे kisan andolan टू में जो हजारों लाखों लोग पूरी तरह से परेशान हैं, क्योंकि लंबी लंबी कतारें हाईवे पर लगी हुई हैं। जो लोग इस पार से उस पार जाना चाहते हैं उन्हें बेहद समस्या का सामना करना पड़ रहा है। और ये स्थिति पिछले नौ दिन से इस shambhu border पर बनी हुई है। यहाँ पर बेहद लोग परेशान हैं, पैदल भी इस पार से उस पार नहीं आ पा रहे हैं। मनीषा।
जी आ, अली, क्योंकि देखिए तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं, तस्वीरों के माध्यम से हम देख सकते हैं कि बड़े आंदोलन की तैयारी में नजर आ रहे हैं। जैसे कि आपने बताया कि सरकार तैयारी कर रही है पांचवें दौर की बातचीत के लिए। अली, क्योंकि हम स्थिति देख पा रहे हैं किसान बड़ी संख्या में इकट्ठे हुए हैं और Delhi कूच की तरफ बढ़ रहे हैं, सुरक्षा के क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि तस्वीरें सामने आई हैं कि ड्रोन की भी व्यवस्था की गई है।
बिल्कुल माधुरी, देखिए बीस हजार पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं जो कि दिल्ली बॉर्डर पे हैं, यानी कि सिंधु बॉर्डर पे इस वक्त हम मौजूद है। Jantantra tv पल पल का अपडेट अपने तमाम दर्शकों को दे रहा है।
जी।
सबसे पहले आपको ये जानकारी दे दें, अपने दर्शकों को जानकारी दे दें, आज ग्यारह बजे का जो कूच का ऐलान किसान नेताओं ने किया था, उससे पहले एक शपथ ली गई और किसान नेताओं ने अब जो तमाम कार्यकर्ता हैं उनके, जो किसान हैं, उनसे एक वादा किया कि कोई भी वहां पर इस तरह की कोई हरकत न की जाए जिससे कि आपको कोई चोट आए। हम आपके घर से आपको ये कह के लाए हैं कि आपको सही सलामत घर पहुंचाना है, तो आप भी कोई ऐसा काम मत करना जिससे प्रशासन और आपके बीच झड़प हो।
हम्म।
इसी के बीच फौरन रबड़ बुलेट के गोले छोड़ दिए गए, जिससे किसान नेता बेहद नाराज हुए। इसी को लेकर अभी गर्मा गर्मी का दौर जारी है, लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि यदि ये समस्या का समाधान नहीं हुआ जो लगातार किसान मांग कर रहे हैं, तो ये आंदोलन आगे बिल्कुल बढ़ेगा, क्योंकि प्रशासन ने भी अपनी तैयारी पूरी कर ली है। अब मैं अपने सहयोगी से कहूँगा दिखाएं, ये पूरा हाईवे है, पूरी तरह से देखिए कितनी बैरिकेडिंग लगाई गई है। पहले सीमेंटेड है, उसके बाद फिर ये तार वाली लाइन गई, उसके बाद फिर यहाँ पर पुलिस की काफ़ी कारें और वाहन मौजूद हैं।
हम्म।
फिर यहाँ पर जो टैंकर हैं वो लगाए गए हैं, यानी कि जिसमें सामान लोड होकर के आता है पानी के जहाज़ के माध्यम से, वो उसमें रेत भर दिया गया है और पूरी तरह से करीब कह सकते हैं दस लेन तैयार की गई हैं। यदि किसान आते हैं तो एक बड़ी समस्या उनके सामने भी इसलिए आएगी क्योंकि दस लेन पार करना उनके लिए बेहद मुश्किल होगा। हालांकि किसान नेताओं ने पूरी तरह तैयारी कर ली है। जब हाईकोर्ट के आदेश का भी पालन नहीं कर रहे हैं, हाईकोर्ट ने आदेश दिया है कि आप कोई भी इस तरह से मोटर व्हीकल एक्ट के नियम जो कानून आते हैं उसी का पालन करना पड़ेगा। आप इस तरह से दिल्ली में नहीं जा सकते, दिल्ली में एक बड़ी समस्या लोगों के लिए बन जाएगी। बावजूद इसके भी किसान अपनी जिद पर अड़े हुए हैं, पूरी तरह से Bulldozer का सहारा लेते हुए किसान आए हैं। किसानों का ये कहना है कि आज उन्हें दिल्ली हर हाल में जाना है, लेकिन फिलहाल पाँच बजे तक का जो समय सुनने में आ रहा है कि पाँच बजे पांचवें दौर की बैठक होनी है चंडीगढ़ में।
जी। जी। जी अली, जैसा कि जी अली, जैसा कि आपने बताया कि Bulldozer लेकर इस बार आए हैं और Delhi कूच की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तस्वीरें तो हम लगातार देख ही रहे हैं कि बड़ी संख्या में किसान इकट्ठे हुए हैं।
यदि ये बैठक हो जाती है।
क्या इस वजह से भी सुरक्षा बलों की इतनी भारी संख्या में तैनाती की गई है ताकि कोई किसान आंदोलन का सहारा लेकर कोई उपद्रवी इसका फायदा ना उठा ले?
बिल्कुल देखिए, उद्भवी का ही सबसे पहले यह है कि कोई भी कोई शख्स ऐसा इस आंदोलन में ना घुस जाए जो माहौल ख़राब करे।
जी।
इसके लिए किसान नेता भी पूरी तरह से ये आश्वस्त कर रहे हैं प्रशासन को कि हमारी तरफ से कोई भी कोई ऐसा किसान इस आंदोलन में नहीं आया है जो प्रशासन पर हमला करे।
हम्म।
लगातार प्रशासन का यही किसान नेताओं से कहना है कि शांतिपूर्वक तरीके से अपना प्रदर्शन रखें। यदि वो दिल्ली में कूच करेंगे, दिल्ली में प्रवेश करना चाहेंगे तो आपके खिलाफ निश्चित तौर पर कार्रवाई होगी। इसी को लेते हुए किसान नेता नाराज हैं और किसान नेताओं का ये कहना है कि यदि उनकी मांगें, जो तेईस मांगे हैं फसलों को लेकर msp बिल की, यदि वो नहीं मानी जाती हैं तो निश्चित तौर पर दिल्ली में वो पहुंचेंगे और दिल्ली पहुंचकर की आ, अपना प्रदर्शन जारी रखेंगे।
हम्म
लेकिन इससे पहले एक तस्वीर और मैं आपको दिखवाना चाहूंगा। देख सकते हैं ये पूरा जो सिलसिला है, वहां से जो पुलिसकर्मी है लगातार पैदल आ रहे हैं, उसके उस पार एक बड़ा जन सैलाब किसान नेताओं का और किसानों का मौजूद है।
हम्म
फिलहाल वहां मीडिया को जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है क्योंकि किसान नेता कहीं ना कहीं मीडिया से भी नाराज हैं, इसलिए मीडिया को वहां जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है प्रशासन की तरफ से। इस वक्त हम एक ऊंचाई पर खड़े हुए हैं जहां से हम अपने तमाम दर्शकों को तस्वीरें दिखा सकते हैं कि क्या स्थिति बॉर्डर की बनी हुई है।
हम्म बिल्कुल लगातार तस्वीरें सामने आ रही है। ऐसे में देखना होगा कि सरकार और किसानों के बीच सहमति बनती है या फिर नहीं बनती है। ज्यादा जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।